नमस्कार, आज हम बनाएँगे हैदराबादी पनीर, जिसके लिए लिया है पे मैंने पालक, धनिया और पुदीना। फिर लेंगे हमें कढ़ाई, इसमें तेल डालेंगे, चार लंबे कटे प्याज डाल देंगे, हरी मिर्च डालेंगे, लहसुन की कलियाँ डालेंगे और थोड़ा सा डाल देंगे यहाँ पे अदरक का पेस्ट। और सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे और अपने प्याज़ों को हल्का सा भून लेंगे। यहाँ पे देखिए हमारे प्याज हल्के से भुन गए हैं तो इसमें अपना धनिया, पुदीना और पालक डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अपने प्याज़ों के साथ इसे भी एक मिनट तक भून लेंगे। यहाँ पे देखिए हमारी सारी चीज़ें अच्छे से भुन गई हैं तो हम गैस को बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। फिर एक पैन लेंगे, इसमें तेल डालेंगे, तेल को गर्म कर लेंगे और अपने पनीर के पीसेस डालेंगे। यहाँ पे मैंने पनीर को लंबा लंबा काट लिया है। ये देखिए हमारे पनीर के पीसेस भी अच्छे से फ्राई हो गए तो गैस को बंद कर लेंगे और अपने पनीर को प्लेट में निकाल के साइड में रख लेंगे। फिर एक बाउल लेंगे, इसमें डालेंगे ताज़ी दही, गरम मसाला, धनिया पाउडर, हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, काली मिर्च का पाउडर और नमक डालेंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये देखिए हमारा दही वाला पेस्ट तैयार है। तो इसे हम रख देंगे साइड में। अब हमारा प्याज वाला मिक्सचर भी ठंडा हो गया है तो इसे ग्राइंडर जार में डाल के हम दरदरा सा पीस लेंगे। फिर लेंगे हम एक कढ़ाई कढ़ाई में तेल डालेंगे, जीरा डालेंगे, दालचीनी, दो सूखी लाल मिर्च, तेज़पत्ता, मोटी काली इलायची, हरी इलायची और लौंग डालेंगे। सारी चीज़ों को हल्का सा सौटे कर लेंगे। इसके बाद अपना प्याज वाला पेस्ट जो हमने पीसा था वो डाल देंगे। थोड़ा सा डाल देंगे यहाँ पे पानी और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर ढक्कन लगा के इसे तीन से चार मिनट तक हम पका लेंगे। फिर इसमें डाल देंगे हम दो टेबलस्पून ठंडा पानी और अपनी गैस की फ्लेम को हम लो कर लेंगे। फिर इसमें डालेंगे हम अपना दही वाला पेस्ट और दही वाला पेस्ट डालने के बाद हम इसे लगातार चलाते रहेंगे ताकि जो हमारी दही है वो ना फटे। फिर इसमें हम डाल देंगे एक कप गर्म पानी और इसे ढक के रख देंगे पाँच मिनट के लिए। यहाँ पे देखिए हमारी ग्रेवी अच्छे से पक गई है। तो फिर इसमें हम डालेंगे चार से पाँच टेबल स्पून फ्रेश क्रीम, फ्राई किया हुआ अपना पनीर, थोड़ी सी डाल देंगे कसूरी मेथी। दो से तीन मिनट तक इसे पका लेंगे। फिर कर देंगे गैस को बंद <clears throat> और एक सर्विंग बाउल में निकालेंगे और ये देखिए हमारा हैदराबादी पनीर।